नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, समझाता है। इंडिया से कैसे export करें, इंडिया में कैसे इंपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको इसके लिए बनाने रहेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंड आपको करना है, इन सारे सवालों के जवाब आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ते हैं आगे। ये हमारा export import knowledge series का ट्वेल्थ वीडियो है जिसके अंदर हम बात करेंगे कि DGFT और FEMA का export import के अंदर क्या रोल है। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्टर जनरल फॉरेन ट्रेड के बारे में बात करेंगे and foreign exchange monetary act जो होता है उसके बारे में export import में उनका क्या रोल है, इस बारे में हम इस पूरे वीडियो में बात करेंगे। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप वीडियो को एंड तक देखें, जिससे आपको DGFT की सर्विसेज, DGFT क्या करता है, कहाँ पे इसका रोल चालू होता है, कहाँ ये काम आता है, ऐसे FEMA का क्या रोल है पूरे export import के अंदर, ये आपको समझ में आ सकेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करें DGFT, director general foreign trade, New Delhi इनका ऑफिस है। बाकी इनकी सब ब्रांचेस अलग अलग स्टेट के जो कैपिटल है उनके अंदर भी आपको मिल जाएगा। तो DGFT का मेन जो काम रहता है, डायरेक्टर जनरल फॉरेन ट्रेड का जो काम है वो एक तरीके की रूल्स एंड रेगुलेशन बॉडी है। तो इनका जो मेन वर्क है वो रूल्स एंड रेगुलेशन आपको प्रोवाइड कराना है। मतलब गवर्नमेंट की तरफ से जितने भी नोटिफिकेशन या रूल्स बनते हैं, रेगुलेशंस होते हैं, वो आपको DGFT के द्वारा प्रोवाइड कराया जाता है। उन सब की जानकारी DGFT के द्वारा आपको जो है प्रोवाइड कराई जाती है। तो DGFT का पोर्टल है dgft.government.in, उस पर आप जाके DGFT पे नोटिफिकेशन कॉलम में जाके सारे नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। Let suppose onion अभी बैन हो गया है तो उसका नोटिफिकेशन भी DGFT के माध्यम से ही दिया जाएगा। वहीं आपको पता चलेगा कि ऑनियन कब तक के लिए गवर्नमेंट ने बैन किया है। किसी भी प्रोडक्ट को फ्रीली export, प्रोहिबिटेड और रेस्ट्रिक्टेड कैटेगरी में जब भी डाला जाता है तब भी DGFT की तरफ से ही नोटिफिकेशन आपको मिलता है। किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर कोई ड्रॉबैक बढ़ा दिया गया है या किसी प्रोडक्ट के ऊपर इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी गई है या कोई घटा दिया गया है कोई भी चीज़, तो ये सब कुछ नोटिफिकेशन भी आपको DGFT के पोर्टल से ही मिलेंगे। कौन सा प्रोडक्ट export किया जा सकता है, कौन सा प्रोडक्ट नहीं किया जा सकता, कब तक के लिए बंद है, ये सब कुछ भी आपको DGFT से जानने को मिलता है। या फॉरेन ट्रेड पॉलिसी के कौन से पेरा के अंदर, कौन से चैप्टर के अंदर क्या चेंजेज अब किए गए हैं गवर्नमेंट के इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंगली, तो वो सब भी आपको DGFT के नोटिफिकेशन से मिलते हैं। तो मतलब आपको जानना है कि आपका प्रोडक्ट export हो सकता है, नहीं हो सकता है, या ऑनियन कब तक बंद रहेगा, या राइस के अंदर क्या पॉलिसी चेंजेज हुए हैं, या उसके अलावा शुगर का export किस तरीके से होगा, कब तक होगा, या कोई भी और प्रोडक्ट, दालें हो गई है, पल्सेज वगैरह के export import पे जो भी तरीके के बैन वगैरह लगते हैं, वो सब कुछ DGFT के माध्यम से ही आपको बताया जाता है। तो DGFT पूरे नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुंचाने का काम करती है, जो भी export import से रिलेटेड है।
इसके अलावा सबसे मेजर इंपॉर्टेंट वर्क जो DGFT का रहता है वो है इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड प्रोवाइड कराने का। तो आईसी जो होता है, जो आप export import का लाइसेंस जिसको बोला जाता है, अगर आप इंडिया से एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, इंपोर्ट करना चाहते हैं, तो आपको आईसी लेना कंपलसरी है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड आपको लेना ही रहेगा। तो जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड होता है ये भी आपको DGFT के ही पोर्टल से मिलता है, इसी से ही आप अप्लाई करते हैं। DGFT पे आप पहले रजिस्ट्रेशन करते हैं, उसके बाद आप लॉगिन करते हैं अपने क्रेडेंशियल से, और उसके बाद आप आईसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आईसी के साथ साथ आप यहां से अभी नई फैसिलिटी जो DGFT अब आपको प्रोवाइड करा रहा है वो है ERCMC की, जहां पे अब आप पहले अलग-अलग जो भी EPCs होती थी, जैसे एपिडा का RCMC APEDA की वेबसाइट से मिलता था, स्पाइसेस बोर्ड के लिए स्पाइसेस बोर्ड पे अप्लाई करना पड़ता था, जेम्स एंड ज्वेलरी के लिए जेम्स एंड ज्वेलरी पे, लेदर के लिए लेदर एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल पे अप्लाई करना था। अभी ये सब कुछ बंद है, अभी ये सब कुछ एक कॉमन पोर्टल पे डाल दिया गया है जो कि है DGFT। DGFT के माध्यम से ही आप ERCMC के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वहीं से आप कोई भी किसी भी तरीके का किसी भी बॉडी का आपको ERCMC लेना है, रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट लेना है, तो आप जनरली DGFT के माध्यम से उसको अप्लाई कर सकते हैं। फीस भी आपको वहीं से पे कर देना है, डॉक्यूमेंट भी आपको वहीं अपलोड करने हैं, तो आप ERCMC भी DGFT के माध्यम से ले सकते हैं। तो आपको जो है नोटिफिकेशन DGFT से मिल रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड DGFT से मिल रहा है, यहाँ पे RCMC DGFT से मिल रहा है, और एक और इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो कि होता है आपका certificate of origin, preferential and non preferential. तो आप किसी भी बॉडी का प्रेफरेंशियल या नॉन प्रेफरेंशियल सर्टिफिकेट चाहिए किसी भी कंट्री के लिए, तो वो सब कुछ फैसिलिटी अभी DGFT के पोर्टल के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। DGFT पे जैसे ही आप सर्टिफिकेट ओरिजिन पे कनेक्ट करते हैं, वहां से नई वेबसाइट पे वो आपको रिडायरेक्ट करता है COO की वेबसाइट के ऊपर, और वहां से आप जो है अपना सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे काफी सारी चीजें हैं जो DGFT पोर्टल के माध्यम से आप कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई फ्रॉड होता है या किसी भी फॉरेन बायर के साथ होता है, तो वो सब जो है DGFT के पोर्टल पे उसकी कंप्लेन भी रेज कर सकते हैं। एक्सपोर्ट या इंपोर्ट से रिलेटेड किसी भी तरीके के फ्रॉड आपके साथ हुआ है तो आप जो है उसकी कंप्लेन जो है DGFT के पोर्टल पे कर सकते हैं। आपको आईसी आपका बना हुआ है, उसका मॉडिफिकेशन करना है, अपडेट करना है, रिन्यू करना है, RCMC वगैरह रिन्यू करना है, ये सब कुछ आपको DGFT के पोर्टल से ही करना होता है। इस तरीके से DGFT के अगर आप वेबसाइट पे जाके सर्विस कॉलम में जाओगे तो आपको डिफरेंट काइंड ऑफ सर्विसेज जो है DGFT के पोर्टल पे वहां पे दिख जाएगी, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि DGFT क्या-क्या वर्क यहाँ पे करता है। तो ये पूरा काम रहता है DGFT का, जो कि एक रूल्स एंड रेगुलेशन बॉडी है, और export import के अंदर हर एक आदमी को एक बार DGFT के पोर्टल पे जरूर जाके अपना आईसी जरूर से जरूर लेना होता है। और बाकी आप फिर जब चाहें, जब नोटिफिकेशन वगैरह देखने के लिए आप DGFT की वेबसाइट जो है विजिट कर सकते हैं। तो ये तो होता है DGFT का रोल पूरे export import में। अब बात कर लेते हैं फॉरेन एक्सचेंज मॉनिटरी एक्ट की, FEMA की। तो दोस्तों ये आरबीआई के द्वारा बनाया गया एक रूल है FEMA, तो फॉरेन एक्सचेंज मॉनेटरी एक्ट किसी भी तरीके की इलीगल वे में जब मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह होती है उनको रोकने के लिए बनाया गया है। तो FEMA का ये कहना है एक्सपोर्ट को लेके कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट का एक्सपोर्ट कर दो तो विद इन नाइन मंथ आपके अकाउंट के अंदर वो पैसा आना जरूरी है। मतलब अगर आपने बायर को क्रेडिट दिया है तो मैक्सिमम नाइन मंथ से ज़्यादा आपका क्रेडिट नहीं होना चाहिए, आपका पैसा आपके अकाउंट में नाइन मंथ आपके अकाउंट में आ जाना चाहिए। अदरवाइज FEMA जो है फिर आपको नोटिस देता है और नोटिस जब आपको देता है तो उसका फिर प्रॉपर जवाब भी आपको देना पड़ेगा। तो अगर आपको FEMA के नोटिस से बचना है तो किसी भी तरीके का इलीगल एक्टिविटीज में आप ना जाएं। सिंपल सा है, जब भी आप एक्सपोर्ट करें, इंपोर्ट करें, बैंक अकाउंट के थ्रू ही ट्रांजैक्शन सारे होने चाहिए। किसी भी तरीके के कैश ट्रांजैक्शन जो है आपको एक्सपोर्ट में नहीं करने हैं। कई बार लोग क्या कर रहे हैं कि आसपास की कंट्रीज में एक्सपोर्ट तो कर दिया, गवर्नमेंट को पता चल गया और पैसा जो है कई बार लोग कैश में ले रहे हैं, किसी भी अलग तरीके से पैसा ले रहे हैं, तो वो सब कुछ गलत है export import के अंदर। अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं, आपके डॉक्यूमेंट बैंक में सबमिट हो रहे हैं और आपका जो है यहाँ से पैसा आना चाहिए, वो बैंक के अकाउंट में ही आना चाहिए। एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने पैसा एडवांस ले लिया है तो विद इन नाइन मंथ आपको एक्सपोर्ट करना भी जरूरी है और डॉक्यूमेंट जो है बैंक में सबमिट करना भी कंपलसरी है। मतलब आपने एडवांस पेमेंट ले लिया और आप तब भी एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पे भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, या आपने एक्सपोर्ट के डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं करें तो गवर्नमेंट आपसे पूछती है, FEMA के द्वारा पूछा जाएगा भाई ये पैसा आपने किस बात का अपने अकाउंट में डलाया जब आपने एक्सपोर्ट ही नहीं किया तो। तो आपको एक्सपोर्ट भी करना कंपलसरी है। तो आप कभी भी एडवांस पेमेंट लें तो एक्सपोर्ट करें और कभी भी एक्सपोर्ट करते हैं तो आपका पेमेंट आपके अकाउंट में आना जरूरी है। ये FEMA की गाइडलाइन प्रॉपर तरीके से बताती है। तो FEMA के अंदर आपको हमेशा ध्यान रखना है, अगर किसी भी इलीगल वे में आप ना जाएं, किसी भी गलत तरीके से export import का काम ना करें, तो आप सिंपली वे में सिर्फ और सिर्फ बैंक अकाउंट के थ्रू ही काम करें। सेविंग अकाउंट के थ्रू भी आपको यहाँ काम नहीं करना है export import के अंदर। यहाँ पे आपको करंट अकाउंट या ट्रेड अकाउंट ओपन करके ही आप जो है export import का बिजनेस कर सकते हैं। तो आरबीआई ने ये FEMA का रूल बनाया है पूरे जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं, फॉरेन ट्रांजैक्शन होते हैं export import में, वो मैनेज करने के लिए। उसके अलावा भी काफी सारी चीजें FEMA के अंदर में आती है, export import का तो ये छोटा सा पार्ट है, बट आपको ये ध्यान हमेशा रखना है कि कभी भी एक्सपोर्ट करो तो आपके अकाउंट से ही पैसा आए पैसा जाए, जो भी सारा सिस्टम है बैंक अकाउंट के थ्रू ही पूरा मैनेज होना चाहिए। तो ये सब कुछ जो देखता है वो FEMA देखता है। अगर आपको किसी भी तरीके का नोटिस FEMA से आता है तो उसका प्रॉपर तरीके से रिप्लाई जो है अपने बैंक के माध्यम से सबमिट करें, अदरवाइज जो है आप पे FEMA जो है नेक्स्ट कोई भी कानूनी कार्रवाई जो है की जा सकती है अगर आपने किसी भी इलीगल वे से काम किया है। कई बार लोग आठ नौ महीने तक कंटिन्यू बायर को शिपमेंट कर रहे हैं, पैसा गलत तरीके से लेते हैं और फिर उसके बाद वो गवर्नमेंट को बोलते हैं कि बायर पैसा नहीं दे रहा है। तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आठ नौ महीने से आप रेगुलर शिपमेंट कर रहे हैं और फिर पैसा नहीं आ रहा तो आप क्यों शिपमेंट कर रहे हैं। तो ऐसा कभी भी ना करें, आप किसी भी सिनारियो के अंदर इस तरीके का काम ना करें कि आधा पैसा ले लिया, आधा पैसा बैंक में डला लिया, लो इनवॉइस आपने कर दिया है, इनवॉइस को कम बना दिया है, तो ऐसा कभी भी ना करें। पूरा लीगल वे में ही export import करें ताकि आपको कभी भी किसी भी तरीके की कंप्लाइंसेज में फंसेंगे नहीं, आराम से आपका जो है काम हो जाएगा। और export import पूरा ही लीगल वे वाला बिजनेस है, लीगल तरीके से आपको करना है, क्योंकि आपका जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड रहेगा वही आपका पैन कार्ड नंबर होता है, उस पैन कार्ड नंबर को ही इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड में कन्वर्ट किया जाता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड का जब लाइसेंस आपको आता है तो आपका पैन कार्ड नंबर ही वहां डला होता है, तो आपका डायरेक्टली गवर्नमेंट के पास ट्रांजेक्शन पता चलते हैं कि आप उस पैन कार्ड के ऊपर कितना एक्सपोर्ट हो गया, कितना इंपोर्ट हो गया, सब कुछ गवर्नमेंट के पास डेटा रहता है। तो यहाँ पे आपको किसी भी तरीके का काम गलत नहीं करना है जिससे कहीं आपको प्रॉब्लम बाद में आए। तो ये था दोस्तों DGFT And FEMA का role in export import. I hope video में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली export एंड इंपोर्ट तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसके अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाता हूं India से एक्सपोर्ट कैसे करें, India में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाना है, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंड आपको करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी हमारी सेवन डेज के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं सेवन डेज का ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम तो आप जो है हमें स्क्रीन पे दिए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.